अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबका मेरे चैनल पे वापस से स्वागत है। कल गोल्ड के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट नंबर्स आए थे, इन्फ्लेशन के नंबर्स। इवन दो इन्फ्लेशन के नंबर थोड़े से हाई थे, गोल्ड ने रिएक्शन भी दिखाया, 1824-25 के आसपास के हाइज बनाए। उसके बाद ज़बरदस्त क्रैश हुआ। मार्केट को ऐसा लग रहा था कि अब इन्फ्लेशन के नंबर ज़्यादा इतने नहीं बढ़े हैं तो हो सकता है कि फेड जो है थोड़ी नरमी दिखाए अपने इन्फ्लेशन के टारगेट में और रेट कट करने में। बट एक डेढ़ घंटे बाद ही मार्केट को वापस से लगने लगा, नहीं भाई नहीं, अब ज़्यादा रेट बढ़ सकता है तो गोल्ड को गिराओ। गोल्ड के गिरने में सबसे ज़्यादा फ़ायदा सेलर्स को हुआ क्योंकि उनको एक बहुत अच्छा हाई मिला 1824 का। अभी फ़िलहाल 1801 डॉलर के आसपास चल रहा है, ऑलमोस्ट लोवेस्ट पॉइंट पे चल रहा है। 1801 के आसपास का ही लो बनाया है अभी के अभी। ऑलमोस्ट सारी चीज़ें डाउन है, गोल्ड डाउन है, डॉलर इंडेक्स भी इतना कुछ ज़्यादा अप नहीं है, डाउ जोन्स डाउन है, नैस्डैक डाउन है, बिटकॉइन डाउन है, एथरम डाउन है, निफ्टी डाउन है, बैंक निफ्टी डाउन है। तो रेट बढ़ने से ऑलमोस्ट सारे को सारा का असर पड़ रहा है। पर से एक वाहिद चीज़ ऊपर है, वो है बॉन्ड यील्ड। बॉन्ड यील्ड बढ़ रही है जिसकी वजह से सारे के सारे प्रेशर आ रहा है। मैं इस पे एक बॉन्ड यील्ड पे पूरा का पूरा वो बना चुका हूँ एक वीडियो कि बॉन्ड यील्ड इतनी इंपॉर्टेंट क्यों रहती है। साल में एक दो बार ही ज़्यादा चलती है, बट जब चलती है तो ऐसा ही माहौल होता है। वो वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है कि बॉन्ड यील्ड काम कैसे करती है और बॉन्ड यील्ड इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है। इनफैक्ट USD INR भी आज 69 रुपये 8 पैसे के आसपास चल रहा है। इस वजह से ही MCX में थोड़ा सा एक आपको सेलिंग कम दिखेगी। फिलहाल 1801 डॉलर के आसपास गोल्ड चल रहा है। कल हमने इन्फ्लेशन नंबर देख लिए, उससे पहले हमने बाकी नंबर्स भी देख लिए। चलिए आज देख लेते हैं रेजिस्टेंस सपोर्ट गोल्ड का क्या है। फिर MCX के लेवल्स भी देख लेंगे क्योंकि मार्केट तो खुली हुई है। आजकल वीडियो लेट आ रहा है, I know, but थोड़ा सा एक वीडियो लेट आना भी कभी कभी ज़रूरी हो जाता है। चलिए देख लेते हैं रेजिस्टेंस सपोर्ट क्या है, चार्ट पे चलते हैं। और अगर आप चैनल पे अभी आज फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए। मैं Monday to Saturday video upload करता हूँ कमोडिटीज़ के। चलिए देखते हैं।
तो ये है गोल्ड का चार्ट। कल मैंने 1797 का सपोर्ट दिया था। इवन दो सपोर्ट अभी भी इंटैक्ट है, बट गोल्ड वीक जोन में चला गया है। कल 1818 का रेजिस्टेंस था, ये था रेजिस्टेंस, थोड़ी देर ठहरा, उसके बाद क्रैश आया। इवन दो ये टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो गोल्ड पॉजिटिव जोन में चला गया था, बट गोल्ड ठहरा नहीं, ना ही गोल्ड ने सस्टेन किया। ऑलमोस्ट लग ही रहा था मुझे कि गोल्ड वीक जोन में चला जाएगा। कॉमेक्स में तो सेलिंग नहीं दी थी मैंने, लेकिन MCX में दे दी थी। जो MCX के सब्सक्राइबर्स हैं उनको सेलिंग मिल गई थी। MCX के और निफ्टी के कॉइल में कॉल्स मैं रिगी पे देता हूँ। रिगी सॉफ्टवेयर का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे मेरा चैनल है, जाके देख सकते हैं। तो आज के रेजिस्टेंस सपोर्ट क्या है फटफट देख लेते हैं आज, क्योंकि आज फटफट वीडियो बनाना है, लेट हो गया है काफ़ी। 1810 का रेजिस्टेंस है, सपोर्ट है 1792 का। 1792 के नीचे निकला 1792, तो 1780 तक यानी 1780 तक जा सकता है। 1810 के ऊपर मार्केट पॉजिटिव हो सकती है। और silver वालों के लिए एक बहुत ही बुरी न्यूज़ है, because $20 के आसपास silver आ चुकी है and that is absolutely disaster. अगर $20 के नीचे आज क्लोजिंग हो गई तो silver वालों के लिए बहुत दिक्कत हो सकती है। काफ़ी मुझे मैसेज आ रहे हैं कि silver उनकी बाई पड़ी है $21 पे, $20.50 पे, तो बॉटम फिशिंग करने के चक्कर में सबकी बाइंग पड़ी होगी। एनीवेज, आज का रेजिस्टेंस, आज का सपोर्ट silver का क्या है, चलिए इसको भी फटाफट देखते हैं। $20.30 है भाई साहब आज का रेजिस्टेंस। सपोर्ट कहाँ है? सपोर्ट कहाँ है? सपोर्ट यहाँ है। $19.80 की सपोर्ट है, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। टिकी तो काफ़ी अच्छी रहेगी बायर्स के लिए, नहीं टिकी तो नाइटमेयर बन सकती है बायर्स के लिए, ये ध्यान रखिएगा। 1980 is very strong support, intraday chart पे भी और डेली चार्ट पे भी। डेली चार्ट जो हम यूज़ करते हैं अपने वीकली एनालिसिस के लिए, तो दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, ध्यान रखिएगा। crude oil पे आते हैं। यह है जी crude oil. ये कल के लेवल्स हैं, जब मैंने लाइव स्ट्रीम कर रहा था तब आपको ये वाले लेवल दिए थे। अभी फ़िलहाल 105.50 के आसपास चल रहा है। आज का रेजिस्टेंस है भाई साहब 107.70 का, सपोर्ट है 104, 104 is the support. Trend अभी भी वीक है। इंटरेस्टिंगली तीनों कमोडिटीज़ का ट्रेंड वीक है, तो ध्यान रखिएगा। जिस तरीके से मूव्स दे रहे हैं गोल्ड silver, ये आज अभी ये जो दो कैंडल्स बनाए हैं उस तरीके से लग रहा है कि शायद बायर्स को थोड़ी सी राहत मिल जाए आज। बाकी देखेंगे, रेजिस्टेंस का वेट कीजिएगा, जंप मत कीजिएगा कि चलो थोड़ा सा एक दो नीली नीली कैंडल्स आ गई तो कैंडल लाइट डिनर कर लें, ऐसा मत कीजिएगा। रेजिस्टेंस के ऊपर जाए तो ही कुछ एक्शन लीजिएगा। कैंडल लाइट डिनर करने की सोचेंगे तो बिल बहुत ज़्यादा आ सकता है। यह है भाई साहब यूरो। यूरो का रेजिस्टेंस 475 का हो गया आज।
सपोर्ट हो गया 420 का, 420 ही करेगा तो और नीचे चला जाएगा। फिलहाल ट्रेंड वीक ही है इसका, 475 के ऊपर पॉजिटिव हो जाएगा। फिलहाल वीक जोन में है। Gold, silver, crude oil, euro तीनों के तीनों वीक जोन में। अब देखते हैं ब्रिटिश पाउंड, यानी अंग्रेज़ों का पाउंड क्या है, देखते हैं। ये भी वीक जोन में है, इसका रेजिस्टेंस थोड़ा सा चेंज है बस। 2160 सपोर्ट है इसका भाई साहब, 2090 का। ट्रेंड फ्लैट टू वीक है, ध्यान रखिएगा। अब देख लेते हैं ट्रेडर्स की पहली पसंद बिटकॉइन। ट्रेडर की पहली पसंद तो नहीं कहूँगा, आजकल के नए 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 जो ट्रेडर बने हैं उनकी पहली पसंद है। तो देख लेते हैं क्या है बिटकॉइन। $19,500 के आसपास चल रहा है, $18,600 के आसपास के लोज बने हैं। कल का सपोर्ट 19,750 था। चलिए देखते हैं आज का रेजिस्टेंस क्या है। आज का रेजिस्टेंस जो है वो कल का सपोर्ट था, यानी $19,750, और आज का सपोर्ट है $18,500। तो कल का सपोर्ट आज का रेजिस्टेंस बन चुका है, क्योंकि सास भी कभी बहू थी, तो आज सास जो बहू थी सास, आज सास बन चुकी है। <laughs> यह एथेरम चल रहा है $1,040 के आसपास। चलिए इसको भी देख लेते हैं। एथेरम ये भी वीक जोन में है, इसका रेजिस्टेंस थोड़ा सा चेंज है, इसकी सास बहू नहीं बनी है because इसका रेजिस्टेंस है $1,090। इसका सपोर्ट है 9990। 9990 का सपोर्ट देख के बहुत ही अजीब लग रहा है, क्योंकि कुछ दिन पहले तक इसका 3-3 हज़ार डॉलर का सपोर्ट आता था। Nonetheless time is supreme. ये गोल्ड इतना ऊपर काहे है भाई MCX में? प्रॉबेबली कोई न्यूज़ आई है क्या, या मैं ही थोड़ा लेट उठा हूँ आज? 2.5% ऊपर चल रहा है, शायद USD INR की वजह से, बट इतना USD INR ऊपर तो नहीं है ना, इतना गोल्ड ऊपर है। एनीवेज अब ये चल रहा है तो चल रहा है, इसको रोक तो सकते नहीं है। 51,775 रुपया चल रहा है। I hope ये मेरा प्राइस सही चल रहा हो। अगर ये मेरा प्राइस सही चल रहा है तो रेजिस्टेंस है इसका आज का 52,100 रुपये का, सपोर्ट है आज का 51,300 रुपये का। सपोर्ट थोड़ा नीचे है because USD INR काफ़ी ऊपर है। ये चल रही है चांदी, चांदी ठीक रेंज में चल रही है। सितंबर वाली चांदी है, कॉल्स भी सितंबर वाली के ही आएंगे because यही मैंने लगा रखी है। चांदी चल रही है 58,980 के आसपास।
चांदी का आज का सपोर्ट है 58,500 का। चांदी का रेजिस्टेंस है आज का 60,200, 60,400 रुपये का। ध्यान रखिएगा 5 बजे वापस से लेवल रिवाइज करूंगा जब USD INR बंद हो जाएगा। तो USD INR बंद होने के बाद कम्युनिटी पोस्ट में आज आप 5 बजे लेवल देख सकते हो। ज्वाइन का बटन दबाएंगे 399 का तो आपको लेवल देखने मिल जाएंगे। 599 का दबाएंगे तो साथ में कॉपर, जिंक के लेवल भी देखने मिल जाएंगे। चलिए अब मिलेंगे कल के वीकली एनालिसिस के वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।